आकाश और मैं आपको बताऊंगा ट्रिपल सी के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन। तो चलो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
Moving of file or folder, ठीक है, फाइल या फोल्डर को क्या करना, मूव करना, हटाना, ठीक है, उसे क्या करते हैं, moving of file or folder. Okay, क्या है कि फाइल या फोल्डर को मूव कराने के लिए निम्नलिखित चरणों का प्रयोग किया जाता है या निम्नलिखित चरण होते हैं। आप सिंपली बोल सकते हैं कि उसके बहुत सा चरण होते हैं। ओके, क्या है कि जिस भी फाइल या फोल्डर को रिमूव कराना हो या मूव कराना हो यानी कि हटाना हो, उसे क्लिक करके सेलेक्ट करें। क्या करेंगे, उसे आपको क्लिक करके सेलेक्ट कर लेना है या उसे आपको कंट्रोल ए द्वारा उसे सेलेक्ट कर लेना है। ओके, समझ आया? ठीक है, इसके बाद आपको क्या करना है कि राइट क्लिक करके कट, क्या करना है, आपको राइट क्लिक करना है अपने माउस का या आपका जो लैपटॉप में होंगे। ओके, इस पर राइट पर क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, उस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद या राइट क्लिक करेंगे कमांड पर, उसके बाद कट का ऑप्शन को चुनना है। ठीक है, और या तो आप क्या कर सकते हैं, कीबोर्ड द्वारा कंट्रोल एक्स द्वारा चुन सकते हैं, जिससे आपका कट का प्रदर्शित हो जाएगा, जिसे कि संयुक्त कुंजी को दबाएं, जिसे मैंने क्या बताया कंट्रोल एक्स दबा सकते हैं। ओके, ऐसा करने से वह फाइल या फोल्डर को कंटेंट सहित क्लिपबोर्ड में से क्या है, क्लिपबोर्ड में से अस्थायी रूप से क्या है कि आ जाएगी, अस्थायी रूप से क्या है आ जाएगी। नेक्स्ट क्या है, फिर उस स्थान या लोकेशन जहां उस फाइल को मूव करना, करना है उसे चुनिए। इसके बाद राइट क्लिक करके पेस्ट कमांड को चुनिए। आपको क्या करना है, राइट बटन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको पेस्ट कमांड को चुनना है या कंट्रोल भी द्वारा एक स्थान से जैसे आप मूव करेंगे हटाएंगे, एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाना है कोई फाइल को, तो आप तो कंट्रोल ए से सेलेक्ट कर सकते हैं या कंट्रोल एक्स द्वारा करेंगे तो वहाँ से कट हो जाएगा। इसके बाद कंट्रोल we द्वारा कहीं फाइल को अपने दूसरे जगह सेव कर सकते हैं यानी कि पेस्ट कर सकते हैं। तो आप कीबोर्ड से कर सकते हैं, कंट्रोल we द्वारा भी कुंजी से कर सकते हैं। तो नेक्स्ट या ऐसे कर सकते हैं कि ऐसा करने से फोल्डर कंटेंट्स इच्छित जगह पर कीबोर्ड यानी कि क्लिपबोर्ड से कॉपी हो जाता है, कॉपी हो जाता है किसी फाइल या फोल्डर को अन्य फोल्डर में नकली कर, कर यानी कि नकल या नकली, ठीक है ना, नकल करने के लिए उपयुक्त कार्यविधि जैसे कि कट कमांड के स्थान पर कॉपी कमांड को क्लिक किया जाता है, जैसे कि कट के स्थान पर कॉपी कमांड को क्लिक किया जाता है। नेक्स्ट क्या है कि किसी फाइल या फोल्डर का Desktop शॉर्टकट करना, ठीक है, या शॉर्टकट बनाना। आप किसी भी फोल्डर हो गया या फाइल हो गया, अगर आप क्या करना चाहते हैं उसे शॉर्टकट बनाना चाहते हैं, ठीक है। क्या है कि इस क्रिया को संपन्न करने के लिए निम्नलिखित चरण, इसको करने के लिए आपको बहुत सा तरीका को अपनाना होगा, ठीक है। क्या है कि जिस भी फाइल या फोल्डर का शॉर्टकट बनाना है उसे सर्वप्रथम माउस के क्लिक द्वारा सिलेक्ट कीजिए, या उसे सिलेक्ट कर सकते हैं क्लिक द्वारा, तो आपको या कंट्रोल ऐसे भी सिलेक्ट कर सकते हैं, ऐसा कोई बात नहीं है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ से एक यहाँ से देख सकते हैं इमेज मैंने लगा दिया है, तो यहाँ से सिंपली देख सकते हैं। इसके बाद उस फाइल या फोल्डर पर राइट क्लिक करके प्राप्त पॉप अप मेनू क्रिएट, क्या है, प्राप्त पॉप अप मेनू क्रिएट सात को चुनिए। जैसे कि यहाँ से अब मैंने आपके लिए लगा दिया यहाँ पे इमेज, यहाँ से सिंपली देख सकते हैं क्रिएट सात, इस पर आपको क्लिक करना। जैसे आप राइट क्लिक करेंगे तो आपको इस तरीके से कुछ ऑप्शन दिखने को मिल जाएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ से क्रिएट पर क्लिक करना है, ठीक है। इसके क्रिएट सात पर क्लिक करने के बाद या उस फाइल या फोल्डर कॉपी कीजिए, वे Desktop पर पेस्ट कर दीजिए। आप Desktop पर जैसे पेस्ट कर जाएंगे कर देंगे तो जो आपका है वहाँ से शॉर्टकट बन जाएगा, क्रिएट हो जाएगा। तो अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, चैनल पर फर्स्ट टाइम है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको ट्रिपल सी में कोई भी प्रॉब्लम होता है तो आप जरूर कमेंट कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तो आज के लिए इतना ही, जय हिंद।